नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल पर। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप एंड्रॉयड मोबाइल यूज़ करते हैं और उसके अंदर आप जब भी किसी ब्राउज़र से APK डाउनलोड कर लेते हैं और उस APK को जब भी आप इंस्टॉल करने का ट्राई करते हैं तो आपको एक एरर दिखाता होगा can't open file, कुछ इस तरह से। जैसे कि ये एप्लीकेशन है, मैंने इंस्टॉल करा तो इस यहाँ पर दिखा रहा है can't open file. तो आपको करना क्या है, इसको ओपन कैसे करना है मैं आपको बताने वाला हूँ इस वीडियो में। तो इस वीडियो में एंड तक बने रहेगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। वैसे तो आप सभी प्ले स्टोर से जो है इंस्टॉल कर लेते हैं किसी भी एप्लीकेशन को, बट कई बार होता क्या है, कई चीज़ें होती हैं जिनको आप जो है थर्ड पार्टी एप्लीकेशंस होती हैं जो आपके प्ले स्टोर पर नहीं होती और वहाँ पर आपको ब्राउज़र से उनको इंस्टॉल करना पड़ता है, डाउनलोड करना पड़ता है और वहीं से आपको इंस्टॉल भी करना पड़ता है। तो आज की वीडियो में आपको बताऊंगा अगर वो कांट ओपन का जो एरर है वो बग आपको आ रहा है तो आपको कैसे सॉल्व करना है। तो इस वीडियो में एंड तक बने रहेगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो चलिए जान लेते हैं हमें क्या करना है इस बग को दूर करने के लिए। सबसे पहले आपको अपने प्ले स्टोर पर जाना होगा और इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेना होगा। देख सकते हैं ये वो एप्लीकेशन है। जैसे इसको इंस्टॉल करोगे देन इसको यहाँ से ओपन करना है। ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको कुछ इस तरह से दिखाएगा और ऊपर सर्च बार आएगा। सर्च बार में आपको आपकी जो APK है उसका नाम डाल लेना है, उसको सर्च कर लेना है। यहाँ पर मैंने ये सर्च करा, आप देख सकते हैं ये मेरी APK आ चुकी है जो मैंने ब्राउज़र में इंस्टॉल करी थी इंस्टाग्राम। यहाँ पर मैं इसको क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद ये आपको ऑप्शंस आ जाते हैं। अब यहाँ से आपको इंस्टॉल का ऑप्शन देखने को मिल रहा है, तो यहाँ पर इंस्टॉल करते हैं और देन यहाँ पर जाकर आप जो है इसको इंस्टॉल कर पाएंगे ईजिली। आपको किसी भी तरह से कोई प्रॉब्लम नहीं मिलेगी, यहाँ से आप ईजिली इंस्टॉल कर पाएंगे। और मैं आपको बता दूं, अगर फिर भी आपको इंस्टॉल करने में प्रॉब्लम होती है यहाँ पर आने के बाद भी, तो आपको क्या करना है, एक और सेटिंग ज़रूर से ऑन कर लेनी है। सेटिंग्स में आना है, स्क्रॉल करना है, प्राइवेसी प्रोटेक्शन होगा, इसको ऑन करिएगा। यहाँ पर आने के बाद नीचे आइएगा, यहाँ पर आप देख सकते हैं स्पेशल परमिशन, इस पर आपको क्लिक कर लेना है। देन यहाँ पर बहुत सारी सेटिंग्स हैं, आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा इंस्टॉल अननोन ऐप्स, ये रहा, यहाँ पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ से आपको आपका ब्राउज़र जो है, जिस भी ब्राउज़र से आपने इंस्टॉल करा है कुछ भी APK, वहाँ पर चले जाना है। उस ब्राउज़र को यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है। ये मेरा chrome ब्राउज़र है, यहाँ से मैंने करा तो इसको ओपन कर लेता है। ओपन करने के बाद इंस्टॉल अननोन ऐप्स का यहाँ पर अलो फ्रॉम this source है, तो इसको अलाउ कर देना है। देख सकते हैं यहाँ पर टाइमिंग चालू हो गई है, आपको यहाँ पर क्लिक करना होगा।
जो भी इसकी परमिशंस वगैरह होगी इसको अलाउ करके यहाँ पर टिक करके और ओके कर देना है। देन यहाँ से आना है आपको बैक और अब आप देखेंगे किसी भी एप्लीकेशन को आप यहाँ से ईजिली इंस्टॉल कर पाएंगे, फिर आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। सो गाइस, बस आज की वीडियो में आपको ये बताना था। होप आपको वीडियो अच्छी लगी। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। अगर आपकी प्रॉब्लम फिर भी सॉल्व नहीं होती है मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा, मैं आपके लिए कोई और सोल्यूशन लेकर आऊँगा। सो गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye.